करीबी दोस्तों का एक जोड़ा shark को करीब से देखना चाहता है। हालांकि उन्हें भारी कीमत चुकानी पड़ी, लेकिन जब वे रोमांच का आनंद ले रहे थे तो चरखी में खराबी आ गई। तभी लोहे का पिंजरा तेजी से डूब गया। इससे दोनों बहनें डर गईं। लोहे का पिंजरा समुद्र के तल तक डूब गया था। टक्कर इतनी जोरदार थी कि वे दोनों बेहोश हो गए। हालांकि यह और भी बुरा है। गिरने पर लोहे के पिंजरे के वजन के कारण ट्रेन का ढांचा नीचे गिर गया और लोहे के पिंजरे के निकास द्वार से टकरा गया। वे दोनों कोमा से बाहर आ गए। टीना डर कर चिल्लाई। सौभाग्य से जैमी ने टीना को शांत होने में मदद की। दोनों लोहे के पिंजरे से बचने का उपाय सोचने लगते हैं। हालांकि रेडियो सिग्नल प्राप्त नहीं कर सकता। लोहे के पिंजरे का निकास भी ट्रेन के पैर के फ्रेम से दब गया था। चाहे उसने कितनी भी कोशिश की हो, वह उसे बाहर नहीं धकेल सका। उन्हें बस अन्यथा सोचना था। जेमी को लोहे के पिंजरे में एक खाली जगह का पता चला जिससे बाहर निकला जा सके, तो उसने इसे आजमाया, लेकिन शरीर बाहर नहीं निकल पाया और ऑक्सीजन मास्क फंस गया। रास्ते से हटकर वह लोहे के पिंजरे में लौट आई। फिर ऑक्सीजन मास्क उतारे और बाहर निकले। फिलहाल यही एकमात्र रास्ता है। चर्चा के बाद उसने एक गहरी सांस ली। फिर ऑक्सीजन मास्क उतारें और लोहे के पिंजरे से बाहर निकलें। इसके बाद सांस लेना जारी रखने के लिए ऑक्सीजन मास्क लगाएं। केवल कुछ 10 सेकंड, लेकिन बहुत नाटकीय। अपनी सांस को समायोजित करने के बाद जेमी ने अपनी पीठ पर एक ऑक्सीजन टैंक बांध लिया। फिर लोहे के पिंजरे पर चढ़ें, जहाज के फ्रेम को बाहर धकेलें। अंततः उसने फ्रेम को बाहर धकेल दिया। वह टीना को पहले पिंजरे में रहने के लिए कहती है, अगर shark उन्हें खोज लेती है। इतना कहकर वह समुद्र की ओर तैर गई। जब वह 40 मीटर की गहराई तक तैर गई तो आखिरकार उसने वॉकी टॉकी के जरिए अपने प्रेमी रयान से संपर्क किया। रयान के वहां पहुंचने के बाद उसने जेमी को shark से बचने के लिए पिंजरे में वापस जाने के लिए कहा। वह तुरंत कोई उपाय सोचेगा। हालांकि जब जैमी पलटने वाली थी, एक shark ने उस पर हमला कर दिया। वह लोहे के पिंजरे तक तैरने से डरती थी, लेकिन जब वह तैरकर प्रवेश द्वार पर पहुंचा तो उसे प्रवेश द्वार पर एक जंजीर फंसी हुई मिली। सौभाग्य से वह लोहे के पिंजरे में तैर गई। तभी वह भाग निकली। लेकिन क्या shark इतनी आसानी से नहीं जा सकती। वह लोहे के पिंजरे को काटने के लिए दौड़ा। इसके केवल एक बार काटने से ही लोहे का ढांचा कट गया और लोहे के पिंजरे में भी एक बड़ा गैप बन गया। यदि shark का आना जारी रहा तो पिंजरा जल्द ही सुरक्षित नहीं रह जाएगा। कम ऑक्सीजन देखकर अगर आप इस स्थिति से बाहर नहीं निकले तो खतरा बढ़ जाएगा। हालांकि जैसे ही वे निराशा में गिरे, दूर पर प्रकाश की एक चमक दिखाई दी। ऐसा लगता है जैसे रयान ने बचाव दल को बुलाया हो। इससे उनमें आशा की किरण जगी है। लेकिन उन्होंने देखा कि कुछ गड़बड़ है। बचाव दल को वे नहीं मिले, इसलिए टीना ने ध्यान आकर्षित करने के लिए लोहे के पिंजरे पर पत्थरों से प्रहार किया, लेकिन मूलतः यह काम नहीं करता। बचने के लिए जैमी एक बचाव दल को खोजने के लिए पिंजरे से बाहर तैर गया। shark से बचने के लिए वह सावधानी से समुद्र के तल तक तैर गई। हालांकि उसे एक shark ने खोजा था। सौभाग्य से वह समय रहते चट्टानों के ढेर में छिपने में सफल रही, लेकिन shark का इरादा उसे छोड़ने का नहीं था। वह उस पर हमला करती रही। जब shark चट्टान में फंस गई तो वह चुपचाप दूसरी चट्टान के पीछे छिप गई।
आखिरकार वह shark से बच निकली। ऑक्सीजन कम होती देख उन्हें रेस्क्यू टीम ढूंढनी पड़ी। फिर वह प्रकाश की ओर तैरने लगी, लेकिन यह सिर्फ एक चमकती टॉर्च है। वह बेहद हताश थी, इसलिए उसने दूसरा रास्ता खोजने का फैसला किया। लेकिन अब उसे पता चला कि लोहे के पिंजरे का स्थान पता करना पूरी तरह से असंभव था। इसी वक्त shark ने उस पर दोबारा हमला कर दिया। इसी समय लाइफगार्ड प्रकट हुआ, लेकिन shark ने उसे टुकड़े टुकड़े कर दिया। यह देखकर जैमी भी चट्टानों में छिप गया। shark के जाने का इंतजार करते हुए उसने बचावकर्ता के शरीर से केबल हटा दी, फिर मछली पकड़ने वाली बंदूक उठा ली। फिर वह वॉकी टॉकी के माध्यम से टीना से संवाद करती है। टीना के निर्देशों का पालन करते हुए उसे लोहे का पिंजरा मिल गया। उसने तुरंत केबल को लोहे के पिंजरे से बांध दिया। फिर तैरकर उस स्थान पर पहुंचे जहां वह रयान से संपर्क कर सके। संपर्क करने के बाद उसने रयान से उन्हें ऊपर खींचने के लिए कहा। फिर वह तैरकर वापस लोहे के पिंजरे के पास पहुंच गई। बहुत जल्दी लोहे का पिंजरा खींच लिया गया। अब वे बहुत खुश हैं। लेकिन जब उन्हें आधा ऊपर खींचा गया तो केबल टूट गई। वे दोनों एक बार फिर समुद्र के तल में गिर गए और इस बार टीना का पैर कुचल गया। जेमी पिंजरे को हिलाने में भी असमर्थ था। इस समय ऑक्सीजन टैंक भी एक अलार्म उत्सर्जित करता है। जेमी ने टीना को बचाना छोड़ दिया। फिर तेजी से तैरकर ऐसी स्थिति में पहुंचे जहां रयान से संपर्क किया जा सके। रयान ने कहा कि वे तुम्हें 2 अतिरिक्त ऑक्सीजन टैंक देंगे और बचाव दल अपने रास्ते पर है। जेमी इंतजार करने के लिए जल्दी से लोहे के पिंजरे में लौट आया। बहुत जल्दी ऑक्सीजन टैंक गिरा दिया गया। यह देखकर जेमी पिंजरे से बाहर निकला, फिर ऑक्सीजन टैंक लिया और जल्दी से उसे बदल दिया। पर्याप्त ऑक्सीजन उसे सुरक्षित महसूस कराती है। इसके अलावा बैग में 3 ग्लो स्टिक हैं जिनका इस्तेमाल दुर्घटनाओं से बचने के लिए किया जा सकता है। फिर उसने बचा हुआ ऑक्सीजन टैंक लिया और तैरकर वापस आ गई। लेकिन जब वह लोहे के पिंजरे के पास पहुंचा तो उसे shark ने काट लिया। ये देखकर टीना टूट गई। जेमी के बिना क्या वह जानती है कि क्या करना है? इस समय उसके ऑक्सीजन टैंक में ऑक्सीजन खत्म हो गई थी। उन्हें ऑक्सीजन टैंक को नए टैंक से बदलने के लिए मजबूर होना पड़ा। उसने मछली पकड़ने वाली बंदूक पकड़ रखी थी जिसे जेमी वापस लाया था। फिर नए ऑक्सीजन टैंक को अपनी ओर अधिक दूर खींचें। बार बार कई कोशिशों के बाद आखिरकार उसे एक नया ऑक्सीजन टैंक मिल गया जब उसके पास ऑक्सीजन की कमी होने लगी थी। उसने अपनी जान बचाने के लिए तुरंत ऑक्सीजन टैंक बदल दिया। लेकिन वह खुद को कैसे बचाती है? इसी समय रेडियो पर जेमी की आवाज गूंजी। पता चला कि वह मरी नहीं थी बल्कि गंभीर रूप से घायल थी। स्थिति बहुत निराशावादी थी। जब उसे पता चलता है कि जेमी अभी भी जीवित है तो टीना को जेमी को बचाने का एक तरीका सोचना चाहिए। तो उसने एक रास्ता निकाला। सबसे पहले उसने लोहे के पिंजरे के नीचे एक छेद खोदा। फिर बैकपैक को छेद में रखें। फिर वह अपने बैग में ऑक्सीजन टैंक से हवा भरने लगी। बैकपैक फूलने के बाद लोहे का पिंजरा भी ऊपर उठाया जाता है। यह देखकर उसने अपना पैर बाहर खींच लिया। वह जेमी को खोजने के लिए पिंजरे से बाहर निकली। जब टीना को जेमी मिली तो उसे पता चला कि वह बुरी तरह घायल है। इसके अलावा घाव से खून बह रहा है। चिंतित थी कि खून की गंध अधिक shark को आकर्षित करेगी। उसने जेमी को समुद्र तल से बाहर निकाला।
उन्होंने बत्तियां जलाईं, फिर समुद्र की ओर तैर गए। लेकिन जब वे 20 मीटर की गहराई तक तैर गए तो रयान ने रेडियो के माध्यम से उन्हें रुकने के लिए कहा, अन्यथा मजबूत दबाव से उनकी जान चली जाएगी। पहला दीपक जल गया। थियान ने दूसरा दीपक जलाया, लेकिन चारों ओर shark हैं। टीना ने तैरने के लिए रोशनी लहराई, लेकिन जल्द ही दूसरा दीपक भी जल गया। जैसे ये कोई तरीका नहीं है। उन्होंने ऑक्सीजन टैंक उतार दिया, फिर तेजी से समुद्र की सतह की ओर तैरने लगे। जहाज पर मौजूद लोगों ने उन्हें ढूंढ लिया। उन्होंने उनके लिए एक लाइफ बॉय गिराया। यह सोचकर कि उसे बचा लिया गया है, shark ने छलांग लगाई और टीना को काट लिया और उसे समुद्र में खींच ले गई। टीना ने पानी में बुरी तरह संघर्ष किया, बचने के लिए बार बार shark की आंखों में झांका। अंत में दो सबसे अच्छे दोस्त भी सफलतापूर्वक बच गए।